हिजगुल्ला के हमलों की वज़ा से इसराइल के एर डिफेंस सिस्टम की आखे चौधिया गई है उसे ये समझ नहीं आ रहा कि आस्मान में ओड रही आपजेक्ट पक्षी है या फिर हिजगुल्ला के ड्रोन, मिसाइल या फिर रॉकेट दर असल हिजगुल्ला इसराइल के एर डिफेंस सिस्टम को छखाने के लिए थोक के भाव रॉकेट फायर कर रहा है और इसके बदले इसराइली एर डिफेंस सिस्टम को महगी महगी इंटरसेप्टर मिसाइल दागनी पड़ रही है जो इसराइल के लिए बेहद ही खर्चीला है उधर इसराइल इरान पर जवाबी हमले की तैयारी में भी लगा है लेकिन इस सब के बीच एक ऐसी ख़बर सामने आई है जो इसराइल के लिए बड़ी मुसीब ला सकती है दरासल ब्रिटेन की एक रिपोर्ट में खुलासा हुआ है कि इसराइल के पास अपने एर डिफेंस सिस्टम के लिए इंटरसेप्टर मिसाइले कम पड़ रही है और अगर इरान ने इसराइल पर फिर से हमला किया तो इसराइली एर डिफेंस सिस्टम आईसियू में जा सकता है इसको लेकर फाइनेंशल टाइम्स ने एक एक्सपर्ट और पूर्फ सेन्ने अधिकारी के हवाले से एक खबर छापी है अखबार का कहना है कि इंटरसेप्टर मिसाइलों की कमी को दूर करने के लिए अमेरिका इसराइल की मदद कर रहा है विशेश कर टर्मिनल हाइई अल्टिट्यूड एरेया डिफेंस मिसाइल सिस्टम यानी ठाड के जरिये लेकिन बड़े हमले की स्थिती में इसराइल को ये तैय करना पड़ेगा कि उसे किस मिसाइल को गिराना है और किसे जाने देना है वहीं दूसरी तरफ अमेरिका की पूर रक्षा अभिकारी डैना स्ट्रॉल ने कहा कि इसराइल की गोला बारूद की समस्या गंभीर है अगर इरान ने इसराइली हमले का जवाब दिया और हिजगुला उसके साथ आया तो इसराइली एर डिफेंस सिस्टम पर हवाई सुरक्षा का दबाव बढ़ जाएगा डैना का कहना है कि अमेरिका के लिए इसराइल और युक्रेन को लगातार बारूद की सप्लाई करना आसान नहीं है वहीं इसराइल एरोस्पेस इंडस्ट्रीज के सीईओ बोवाज लेवी का कहना है कि हमारी कुछ कम्पनिया 24 घंटे हफते के साथो दिन काम कर रही है आपको बता दे कि इसराइल के पास कई एर डिफेंस सिस्टम है जो अलग अलग किस्व के हवाई हमलों को नाकाम करते है इसराइल के पास आइरण डॉम है जो कम दूरी वाले रॉकेट और मिसाइलों को गिराता है डेविड स्लिंग मध्यम दूरी वाली मिसाइलों को और एरो सिस्टम लंबी दूरी वाली बैलिस्टिक मिसाइलों को मार गिराता है लेकिन इस्राइली सेना का कहना है कि 7 अक्तुबर 2023 को हमास के हमले के बाद से इस्राइल पर 20,000 से ज्यादा रोकेट और मिसाइल गाजा और लेबनान से फायर किये गए है I.D.F. का कहना है कि आबादी की तरफ जा रहे कई रॉकेट और मिसाइलों को इसराइल के एर डिफेंस सिस्टम ने धेर किया है इसके अलावा अप्रेल और अक्तूबर दोहजार चॉबेस में इसराइल ने इरान के मिसाइल हमलों को नाकाम किया अक्टूबर में इरान ने इसराइल के ऊपर 180 से ज्यादा मिसाइले फायर की थी जबकि अप्रेल में उसके ऊपर करीब 400 मिसाइले फायर की गई थी वहीं हिजबुला की बात की जाए तो IDF के एक पूर्व जनरल असाफ ओरियन ने Financial Times को बताया कि हिजबुला अपनी ताकत का सिर्फ दस्वा हिस्सा ही फायर कर रहा है यानि एक दिन में 2000 रॉकेट के बजाए वो कुछ 100 रॉकेट इसराइल पर दाग रहा है इस अंतर का एक हिस्सा हिजबुला द्वारा पूरी तरहा से आगे ना बढ़ने का विकल्प है और इसका एक हिस्सा आइटियफ का इन हमलों को नाकाम करने का कारण है लेकिन हिजबुला के पास एक मजबूत आपरेशन शुरू करने के लिए परयाप्त ताकत बची हुई है और इन ही कारणों की वज़ा से आने वाले वक्त में इसराईल को इंटरसेप्टर मिसालों की भारी कमी हो सकती है हाला कि अमेरिका पूरी कोशिश कर रहा है कि इसराईल को हथियारों की कमी ना हो लेकिन हिजगुला और इरान के बिचाय हुए जाल से निकलने के लिए इसराइल को बड़ी संख्या में अपनी मिसाइले बरबाद करनी पड़ रही है और रही है